मेरे प्यारे देश वाषियो नमस्कार देश विदेश में रहने वाले सभी भारतियों को स्वाधीनता दिवस की हार्दिक शुब कामना हैं यह दिन हम सभी के लिए अतियंत हर्ष और उल्लास का दिन है इस वर्ष के स्वाधिनता दिवस का विशेश महात्व है क्योंकि इसी वर्ष से हम सब अपनी आजादी की 75 वी वर्ष गाट के उपलक्ष में आजादी का अम्रत महोत्सो मना रहे है इस एतिहासिक आउसर पर आप सभी को बहुत बहुत बढ़ाई स्वाधिनता दिवस हमारे लिए पराधिनता से मुक्ती का तेवहार है कई पीरियों के ग्यात और अज्यात स्वतंदता सेनानियों के संघर से हमारी आजादी का सपना साकार हुआ था उन सभी ने त्याग वावलिदान के अनूठे उदाहरन प्रस्तुत किये उनके शोर्ज और पराक्रम के बल पर ही आज हम और आप आजादी की सांस ले रहे हैं मैं उन सभी अमर सेनानियों की पावन इस्मती को स्रद्धा पूर्वक नमन करता हूँ अनेक देशों की तरह हमारे राष्ट को भी विदेशी हुकूमत के दोरान बहुत अन्याय और अत्याचार सहने पड़े परंत भारत की विशेष्टा ये थी कि गांदी जी के नितर्त में हमारा स्वाधिनता अंदूलन सत्य और हिंसा के सिद्धान्तों पर आधारित रहा उन्हों ने तथा अन्य सभी राष्ट नायकों ने भारत को आप अनिवेशिक साशन से मुक्त करने का मार्ग तो दिखाया ही साथ ही राष्ट के पुनर रिंणमार की रूप रेखा भी प्रस्तुत की उन्होंने भारतिय जीवन मूल्यों और मानवी गरिमा को पुना इस्थापित करने के लिए भी बारपूर प्रियास किये अपने गरतंत्र की विगत 75 वर्सों की यात्रा पर जब हम नजर डालते हैं तो हमें ये गर्ब होता है कि हमने प्रगती पत पर काफी लंबी दूरी तै कर ली है गांदी जी ने हमें ये सिखाया है कि गलत दिसा में तेजी से कदम बढ़ाने से अच्छा है कि सही दिसा में दीरे ही सही लेकिन सधे हुए कदमों से आगे बढ़ा जाए अनेक परंपराओं से सम्रद्ध भारत के सबसे बड़े और जीवन लोकतंतर की अदभुत सफलता को विश्व शमदाय सम्मान के साथ देखता है प्यारे देशवासियों, हाल ही में संपन टोक्यो ओलम्पिक में हमारे खिलाडियों ने अपने शांदार प्रदसन से देश का गवरो बढ़ाया है भारत ने ओलम्पिक खिलों में अपनी भागिदारी के 121 बरसों में सबसे अधिक मेडल जीतने का इतियास रचा है हमारी बेटियों ने अनेक बाधाओं को पार करते हुए खेल के मैदानों में विश्व इस्तर की उत्क्रिस्टता हासिल की है खेल कूद के साथ साथ जीवन के हर छेतर में महिलाओं की भागिदारी और सफलता में युगांतर कारी परिवर्दन हो रहे हैं उच्चे सिक्षण संस्थानों से लेकर सशस्त्र बलों तक प्रियोग शालाओं से लेकर खेल के मैदानों तक हमारी बेटियां अपनी अलग पहचान बना रही है बेटियों की इस सफलता में मुझे भविश्च के विक्सित भारत की जलक दिखाई देती है मैं हर माता पिता से आग्रे करता हूँ कि वे ऐसी होनहार बेटियों के परिवारों से सिक्षा लें और अपनी बेटियों को भी आगे बढ़ने के अवसर प्रदान करें पिछले साल की तरह महामारी के कारण इस वर्स भी स्वतंदता दिवस समारों बड़े पैमाने पर नहीं मनाए जा सकेंगे लेकिन हम सब के हरदय में हरदम भरपूर उत्सा बना हुआ है हलाकि महामारी की तिवर्ता में कमी आई है लेकिन कोरोना वाइरस का प्रभाव अभी समाप्त नहीं हुआ है इस वर्स आई महामारी की दूसरी लहर के विनाजकारी प्रभाव से हम अभी तक उबर नहीं पाए है पिछले वर्स सभी लोगों के असाधहरन प्रयासों के वल पर हम संक्रमण के प्रसार पर काबू पाने में सफल रहे थे हमारे वज्ञानकों ने बहुत ही कम समय में वैक्सीन तयार करने का कठिन काम संपन्न कर लिया इसलिए इस वर्स के आरम में हम सब विश्वास से भरे हुए थे क्योंकि हमने इतिहास का सबसे बड़ा टीका करना वियान सुरू कर दिया था फिर भी कोरोना वाइरस के नए रूपों और अन अप्रतियासित कारणों के परणाम सुरूप हमें दूसरी लहर का भयावय प्रकोप चेलना पड़ा मुझे इस बात का गहरा दुख है कि दूसरी लहर में बहुतेरे लोगों की प्रान रक्षा नहीं की जा सकी और बहुत से लोगों को भारी कस्ट सहने पड़े यह अभूत पूर्व संकट का समय था मैं पूरे देश की ओर से आप सभी पीड़ित परिवारों के दुख में बरावर का भागीदार हूँ यह बाइरस एक अद्रस वा सक्तिशाली सत्रू है जिसका विज्ञान द्वारा सराहनी गती के साथ सामना किया जा रहा है हमें इस बात का संतोस है कि इस महामारी में हमने जितने लोगों की जाने गवाई हैं उससे अधिक लोगों की प्रान रक्षा कर सके हैं एक बार फिर हम अपने सामुहिक संकल्प के बल पर ही दूसरी लहर में कमी देख पा रहे हैं हर तरह के जोखें भुठाते हुए हमारे डाक्टरों, नर्सों, स्वास्त कर्मियों, प्रशासकों और अन कोरोना योद्धाओं के प्रियासों से कोरोना के दूसरी लहर पर काबू पाया जा रहा है कोबिट की दूसरी लहर से हमारी सार्व जनेक स्वास्त सेवाओं के बुनियादी धांचे पर बहुत दबाव पड़ा है सच तो यह है कि विक्सित अर्थ विवस्ताओं समेथ किसी भी देश का बुनियादी धांचा इस विक्राल संकट का सामना करने में समर्थ सिद्ध नहीं हुआ हमने स्वास्त विवस्ता को मजबूत बनाने के लिए युद्ध इस्तर पर प्रियास किये देश के नेतरतों ने इस चुनोती का डटकर सामना किया केंदर सरकार के प्रियासों के साथ साथ राज्य सरकारों निजी छेतर की स्वास्त सुविधाओं गैर सरकारी संगठनों तता अन्य समूहों ने सक्री योगदान किया इस असाधारन अव्यान में कई देशों ने उदारता से अनिवार रवस्त हुएं उसी तरह साथा की जैसे भारत ने बहुत से देशों को दवाईयां उपकरण और वैक्सीन उपलब्द कराई थी इस सहायता के लिए मैं विश्व समूदाय का आवहार प्रकट करता हूँ इन सभी प्रियासों के परणाम सुरूप काफी हद तक सामान ने स्थिती बहाल हो गई है और अब हमारे अधिकांस देशवासी रहात की सांस ले रहे है अब तक के अनभों से यही सीख मिली है कि अभी हम सब को लगातार सावधानी बरतने की जरूरत है इस समय वैक्सीन हम सब के लिए विज्ञान द्वारा सुलब कराया गया सर्वोत्तम सुरुक्षा कवच है हमारे देश में चल रहे विश्व के सबसे बड़े टीका करना वियान के तहट अब तक पचास करोड से अधिक देशवासियों को वैक्सीन लग चुकी है मैं सभी देशवासियों से आगरे करता हूँ कि वे प्रोटोकोल के अनुरूप जल्दी से जल्दी वैक्सीन लगवाले और दूसरों के भी प्रेरित करें मेरे प्यारे देशवासियों इस महामारी का प्रभाव अर्थविवस्ता के लिए उतना ही विनासकारी है जितना लोगों के स्वास्त के लिए सरकार गरीब और निम्न मध्यम वर के लोगों के साथ साथ छोटे और मध्यम उद्योगों की समस्याओं के विशे में भी चिंतित रही है सरकार उन मजदूरों और उद्यम्यों की जरूरतों के प्रतिवी संबेदन सीर रही है जिनने लागडाउन और आवागवन पर प्रतिवंदों के कारण कटनाईयों के सामना करना पड़ा है उनकी जरूरतों को समझते हुए सरकार ने पिछले वर्स उन्हें राहत प्रदान करने के लिए बहुत से कदम उठाए थे इस वर्स भी सरकार ने मई और जून में करीब 80 करोड लोगों को अनाज उपलब्द कराया अब यह सायता दीपावली तक के लिए बढ़ा दी गई है इसके अलावा कोविट से प्रभावित कुछ उद्यमों को प्रोटसाहन देने के लिए सरकार ने हाल ही में 6,28,000 करोड रुपए के प्रोटसाहन पैकेज की घुषना की है यह तत्थ विसेश रूप से संतोज जनक है कि चिकित्सा सुविधाओं के विस्तार के लिए एक वरस की अवदी में ही 23,220 करोड रुपए खर्च किये जा रहे है मुझे इस बात की खुसी है कि सभी बाधाओं के बाबजूद ग्रामीर्ट चेत्रों में विसेश रूप से क्रसी के चेत्र में बढ़ोतरी जारी रही है हाल ही में कानपूर देहाद जिले में इस्थित अपने पैत्रिक गाउं परोग की यात्रा के दोरान मुझे यह देखकर बहुत खुसी हुई कि ग्रामीर्ट चेत्रों में लोगों के जीवन को सुगम बनाने के लिए बेतर इंफ्रस्ट्रक्चर विक्सित किया जा रहा है सहरी और ग्रामीर्ट चेत्रों के बीच की मनोवईग्यानिक दूरी अब पहले की तुलना में काफी कम हो गई है मूलता भारत गाउं में ही बसता है इसलिए उन्हें विकास के पैमानों पर पीछे नहीं रहने दिया जा सकता इसलिए प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधी सहित हमारे किसान भाई बहनों के लिए विशेश अभियानों पर बल दिया जा रहा है ये सभी प्रयास आत्मिनरबर भारत की संकल्पना के अनुरूप है हमारी अर्थ विवस्ता में नहित विकास की छमता पर द्रडविश्वास के साथ सरकार ने रक्षा स्वास्त नागरी कुड्डेयन विद्दुत तथा अन्य छेत्रों में निवेश को और अधिक सरल बनाया है सरकार द्वारा परियाबरन के अन्कूल उर्जा के नवी करनी इस रोतों विशेश रूप से सोर उर्जा को बढ़ावा देने के नवीन प्रयासों की विश्य व्यापी प्रसंसा हो रही है जब इस आफ डूइंग बिजनिस की रैंकिंग में सुधार होता है तब उसका सकारात्मक प्रभाव देशवासियों की इस आफ लिविंग पर भी पड़ता है इसके अलावा जन कल्यान की योजनाओं पर विसेश जोर दिया जा रहा है उदारन के लिए सत्तर हजार करोड रुपए की क्रेडिट लिंक्ट सबसिडी योजना की बदोलत अपना खुद का घर होने का सपना अपसाकार हो रहा है एगरी कल्चरल मार्केटिंग में किये गए अनेक सुधारों से हमारे अनदाता किसान और भी सशक्त होंगे और उन्हें अपने उत्पादों की बेहतर कीमत प्राप्थ होगी सरकार ने प्रतेग देशवासी की छमता को विक्सित करने के लिए अनेक कदम उठाए हैं जिनमें से कुछ का ही उल्लेख मैंने किया है प्यारे देशवासीो अब जम्मू कस्मीर में नव जागरन दिखाई दे रहा है सरकार ने लोकतंत्र और कानून के शाशन में विश्वास रखने वाले सभी पक्षों के साथ परामर्स की प्रक्रिया सुरू कर दी है मैं जम्मू कस्मीर के निवासियों विशेशकर युवाओं से इस अवसर का लाब उठाने और लोकतंत्रिक संस्थाओं के माध्यम से अपनी आकांचाओं को साकार करने के लिए सक्री होने का आगरे करता हूँ सरवांगेण विकास के प्रभाव से अंतर राश्च्रिय मंच पर भारत का कद मुचा हो रहा है यह बदलाव प्रमुख बहु पक्षी मंचों पर हमारी प्रभावी भागीदारी में तथा अनेक देशों के साथ हमारे द्वी पक्षी सम्मंधों को सुद्रड बनाने में परिलक्षित हो रहा है प्यारे देशवासियों 75 साल पहले जब भारत ने आजादी हासिल की थी तब अनेक लोगों को यह संसे था कि भारत में लोकतंत्र सफल नहीं होगा ऐसे लोग शायद इस्तत्र से अनभिग थे कि प्राचीन काल में लोकतंत्र की जड़ें इसी भारत भूमे में पुश्पित पल्लवित होई थी आदुनेक युग में भी भारत बिना किसी भेदभाव के सभी वयसकों को मतादिकार देने में अनेक पश्चमी देशों से आगे रहा हमारे राष्ट निर्माताओं ने जन्ता के विवेक में अपनी आस्था व्यक्त की और हम भारत के लोग अपने देश को एक शक्तिशाली लोकतंत्र बनाने में सफल रहे हैं हमारा लोकतंत्र संसदी प्रणाली पराधारित है अता संसद हमारे लोकतंत्र का मंदिर है जहां जन्ता की सेवा के लिए महत्पूर्ण मुद्दों पर वाद विवाद संबाद और निर्णे करने का सरवोच मंच हमें उपलब्ध है ये सभी देशवासियों के लिए बहुत गर्व की बात है कि हमारे लोकतंत्र का ये मंदिर निकट भविस में ही एक नए भवन में इस्थापित होने जा रहा है ये भवन हमारी रीती और नीती को अविव्यक्त करेगा इसमें हमारी विरासत के प्रती सम्मान का भाव होगा और साथ ही समकालीन विश्व के साथ कदम मिलाकर चलने की कुशलता का प्रदर्शन भी होगा स्वतंत्रता की 75 वी बर्स कांट के अवसर पर इस नए भवन के उद्गाटन को विश्व के सबसे बड़े लोकतंत्र की विकास यात्रा में एक अइतियासिक प्रस्थान विद्दू माना जाएगा सरकार ने इस विशेश वर्स को इस मरनी बनाने के लिए कई उजनाओं का सुभारंब किया है गगण यान मिशन उन अभियानों में विशेश महत रखता है इस मिशन के तहत बारतिय बायुसेना के कुश पाइलट विदेश में प्रस्थिक्षन प्राप्त कर रहे हैं जब वे अंतरिक्ष में उड़ान भरेंगे तो भारत मानो युक्त अंतरिक्ष मिशन को अंजाम देने वाला दुनिया का चोथा देश बन जाएगा। इस प्रकार हमारी आकांचाओं की उड़ान किसी प्रकार की सीमा में बनने वाली नहीं है। फिर भी हमारे पैर यथार्द की ठोस जमीन पर टिके हुए है। हमें यह ऐसास है कि आजादी के लिए मर मिटने वाले स्वाधीनता सेनानियों के सपनों को साकार करने की दिशा में हमें अभी काफी आगे जाना है। वे सपने हमारे सम्विधान में नियाय, स्वतंतरता, समता और बंदुता इन चार सार गर्वित सब्दों द्वारा इसपस रूप से समाहित किये गए हैं। असमानता से भरी विश्व विवस्था में और अधिक समानता के लिए तथा अन्याय पूर परसितियों में और अधिक नियाय के लिए द्रड़ता उर्वप्रियास करने की अवश्कता है। नियाय की अब धारणा बहुत ब्यापक हो गई है, जिसमें आर्थिक और परियावर्ण से जुड़ा नियाय भी सामिल है। आगे की राह बहुत आसान नहीं है। हमें कई जटिल और कठिन पड़ाव पार करने होंगे, लेकिन हम सब को असाधारन मार्ग दर्शन उपलब्ध है। यह मार्ग दर्शन बिविन्न स्रोतों से हमें मिलता है। सदियों पहले के रिशी मुनियों से लेकर आधुने योग के संतों और राष्ट नायकों तक हमारे मार्ग दर्शकों की अतियंत समरद परमपरा की शक्ती हमारे पास है। अनेकता में एकता की भावना के बल पर हम दर्शकों से एक राष्ट के रूप में आगे बढ़ रहे हैं। बिरासत में मिली हमारे पूरवजों की जीवंद्रस्टी इस सदी में नकेवल हमारे लिए बलकि पूरे विश्व के लिए सहायक सिद्ध होगी। आधनिक अध्योगिक सब्रता ने मानोजाती के सम्मुख गभीर चुनोतियां खड़ी कर दी हैं। समुद्रों का जलिस्तर बढ़ रहा है। गलेसियर पिघल रहे हैं और प्रत्वी के तापमान में ब्रद्धी हो रही है। इस प्रकार जलवाई परिवरतन की समस्या हमारे जीवन को प्रभावित कर रही है। हमारे लिए गर्व की बात है कि भारत ने ना केवल पेरिस जलवाई समझोते का पालन किया है बलकि जलवाई की रक्षा के लिए तै की गई प्रतिवद्धता से भी अधिक योगदान कर रहा है। फिर भी बानवता को विस्विस्तर पर अपने तौर तरीके बदलने की सक्त जरूरत है। इसलिए भारतिय ग्यान परमपरा की ओर दुनिया का रुज्वान बढ़ता जा रहा है। ऐसी ग्यान परमपरा जो वेदों और उपनिशदों के रचना कारों द्वारा निर्मित की गई। रामायर और महाभारत में वर्नित की गई। भगवान महावीर, भगवान बुद्ध तथा गुरू नानक द्वारा प्रसारित की गई। और महात्मा गांदी जैसे लोगों के जीवन में परिलक्षित हुई। गांदी जी ने कहा था कि प्रकृती के अनुरूप जीने की कला सीखने के लिए प्रियास करना पड़ता है। लेकिन एक बार जब आप नदियों और पहाड़ों, पर्शूओं और पक्षियों के साथ संबंध बना लेते हैं, तो प्रकृती अपने रहसियों को आपके सामने प्रकट कर देती है। आइए, हम संकल्प लें कि गांदी जी के इस संदेश को आत्मसात करेंगे और जिस भारत भूमी पर हम रहते हैं, उसके परियावरन के संरक्षन के लिए त्याग भी करेंगे। हमारे स्वतंदरता सेनानियों में देश प्रेम और त्याग की भावना सरवोपर थी। उन्होंने अपने हितों की चिंता न करते हुए हर प्रकार की चुनोतियों का सामना किया। मैंने देखा है कि कुरोना के संकट का सामना करने में भी लाखों लोगों ने अपनी परवाह न करते हुए मानवता के प्रती निस्वार्थ भाव से दूसरों के स्वास्त और प्राणों की रक्षा के लिए बारी जोखे मुठाए हैं। ऐसे सभी कोविड योद्धाओं की मैं हिर्दे से सराहना करता हूँ। अनेक कोविड योद्धाओं को अपनी जान भी गवानी पड़ी है। मैं उन सब की इसमती को नमन करता हूँ। हाल ही में कारगिल विजे दिवस के उपलक्ष में मैं लद्धाक इस्तित कारगिल युद्ध इसमारक द्रास में अपने बहादुर जवानों को सरधाणजली देने के लिए जाना चाहता था। लेकिन रास्ते में मौसम खराब हो जाने की वज़े से मेरा उस इसमारक तक जाना संभौ नहीं हो पाया। वीर सैनकों के सम्मान में उस दिन मैंने वारा मूला में डैगर वार मेमोरियल पर सहीदों को सरधाणजली अर्पित की। वह मेमोरियल उन सभी सैनकों की स्मृति में बनाया गया है जिनों ने अपने कर्तब पत पर सर्वच वलिदान दिया है। उन जाब आज यो धाओं की वीरता और त्याक की सरहना करते हुए मैंने देखा कि उस युद्ध इसमारक में एक आदर्स वाक के अंकित है। मेरा हर काम देश के नाम। यह आदर्स वाक के हम सभी देशवासियों को मंत्र के रूप में आत्म साथ कर लेना चाहिए तथा रास्ट के विकास के लिए पूरी निस्ठा वा समर्पन से कार करना चाहिए। मैं चाहूंगा कि रास्ट और समाज के हित को सरवो पर ही रखने की इसी भावना के साथ हम सभी देशवासि भारत को प्रगती के पत पर आगे ले जाने के लिए एक जूट हो जाए। मेरे प्यारे देशवासियों, मैं बिसेश रूप से भारती ससस्त्र बलों के वीर जमानों की सरहना करता हूं। जुनोंने हमारी स्वतंदरता की रक्षा की है और आवस्कता पढ़ने पर सहार्स वलिदान भी दिया है। मैं सभी प्रवासी भारतियों की भी प्रसंसा करता हूँ, उन्होंने जिस देश में भी घर बसाया है, वहां आपनी मात्र भूमी की छवी को उज्वल बनाए रखा है। मैं एक बार फिर आप सभी को भारत के पच्छतर में स्वतंतता दिवस की पूर्व संध्या पर बधाई देता हूँ, यह बर्स गांट मनाते हुए मेरा हर्दय सहज ही आजादी के शताब्दी बर्स 2047 के सशक्त सम्रद और शांती पूर्ण भारत की परिकल्पना से भरा हुआ मैं यह मंगल कामना करता हूँ कि हमारे सभी देशवासी कोविट महामारी के प्रकोप से मुक्त हों तथा सुख और सम्रद्धी के मार्क पर आगे बढ़ें एक बार पुना आप सभी को मेरी शुब कामना हैं धन्नवाद, जय हिंद My dear fellow citizens, Namaskar. It is a matter of great joy for me to wish all Indians living in India and abroad a very happy Independence Day. This day has a special significance as it marks the beginning of the 75th year of India's Independence for which Ajadi Ka Amrit Mahotso is being celebrated. My hearty congratulations to you all on this momentous occasion. Independence Day is a festival of freedom for us. This was made possible by generations of freedom fighters, some known, many unknown. They made great sacrifices. Today, you and I breathe under free skies thanks to their heroic deeds. I bow in respect to the pious memory of those brave martyrs. Our nation, like many others, suffered great injustices and tyranny under foreign rule. What distinguishes India, however, is that the character of our nationalist movement led by Mahatma Gandhi was based on the principles of truth and non-violence. He and all other national heroes provided us with an invaluable blueprint to not only liberate the nation from colonial rule, but also to rebuild it. Gandhiji's struggle was for a return to Indian ethos and for human dignity. Now, as we look back to the 75-year journey of our republic, we have reasons to be proud of the considerable distance we have travelled. Gandhiji taught us that slow and steady steps in the right direction are preferable to rapid strides in the wrong direction. The world looks up at the miracle of India, home to the plurality of traditions and yet the biggest and most vibrant democracy. Dear fellow citizens, In the recently concluded Tokyo Olympics, our sportspersons have brought laurels to the nation with their stellar performances. India has won the highest number of medals in the 121 years of its participation in the Olympics. Our daughters have achieved world-class excellence in playgrounds, overcoming many adversities. Along with sports, epoch-making changes are taking place in the participation and success of women in all walks of life. From higher educational institutions to armed forces, from laboratories to playgrounds, our daughters are making their mark. In the success of our daughters, I see a glimpse of a developed India of the future. I urge every parent to learn from the families of such promising daughters and provide opportunities to their daughters also to explore avenues of growth. Like last year, this year too, the scale of Independence Day celebration may have been reduced due to pandemic, yet our hearts remain always filled with enthusiasm. The intensity of the pandemic has come down, but the coronavirus has not yet gone away. We are yet to come out of the devastating effects of its recurrence this year. Last year, with exceptional efforts from all, we had succeeded in bringing the spread of infections under control. Our scientists had succeeded in developing vaccines in a very short time. Therefore, at the beginning of this year, there was every reason to be hopeful as we launched the largest vaccination exercise in history. Yet, due to the new variants and other unexpected factors, we suffered from a terrible second wave. I am deeply sad that many lives could not be saved, and many more suffered immensely in this phase of an unprecedented crisis. I speak for the whole nation when I say that I share the grief of all the affected families with the same intensity. The science is coping with this invisible enemy of terrible might with remarkable speed. We can take solace from the fact that more lives have been saved than the lives lost. It was our collective determination to overcome the challenge that helped us see the weakening of the second wave. Once again, our corona warriors, the doctors, nurses, and health workers, the administrators, and others risked everything to contain the impact of the second wave. The second wave brought our public healthcare infrastructure under stress. The reality is that no infrastructure, even of advanced economies, could withstand a crisis of such enormous proportions. Efforts were made on war footing to plug the gaps. The leadership rose to the challenge, and the government's endeavors were supplemented by initiatives of the states, private sector healthcare facilities, the civil society, and others. In this extraordinary mission, foreign nations shared the essentials generously, just as India had reached out to many nations with medicine, equipment, and vaccines. I am grateful to the global fraternity that came forward with a helping hand. Due to these efforts, the nation breathes a sigh of relief with the return of a semblance of normalcy. If we have learned our lessons well, we know that this is the time of extra care and caution. We shall not let our guard down. Vaccines are the best possible protection science offers to us. Under the world's biggest vaccination campaign going on in our country, more than 50 crore fellow citizens have been vaccinated so far. I urge all eligible citizens who are yet to get vaccinated to do so at the earliest and also inspire others. Dear fellow citizens, the economic impact of the pandemic is as disastrous as its health impact. The government has been concerned about the lower middle classes and the poor, as well as about the small and medium industries. It has been sensitive to the needs of the laborers and of employers who have been facing hardships due to the lockdowns and movement restrictions. Sensitive to their needs, the government had taken a series of relief measures last year. This year also, the government had distributed food grains to about 80 crore people in May and June. This benefit has been extended till Diwali. Moreover, the government has announced a new stimulus package worth Rs. 628,000 crore to boost the selected COVID affected sectors. In particular, it is heartening to note that an amount of Rs. 23,220 crore is being spent over one year for expansion of medical facilities. It is heartening to note that rural India, particularly the agriculture sector, has kept growing against all odds. In a recent visit to my ancestral village, Parangh, in Kanpur, Dehat, I was quite pleased to find that better infrastructure is being developed to make life better for people in rural areas. The psychological distance between the urban and rural is now much less as compared to the past. After all, India lives in its villages which cannot be allowed to lag behind in development. That is why special campaigns including the Pradhan Mantri Kishan Samman Nidhi are being implemented for the welfare of our farmers. These efforts are consistent with the vision of an Atma Nirvar Bharat, a self-reliant India. With abiding faith in the inherent capacity of the economy, the government has further opened up defence, health, civil aviation, power and other sectors. The government's new initiatives to promote eco-friendly renewable sources of energy, particularly solar power have won praise around the world. If there is an improvement in the ease of doing business, it has a positive impact on the ease of living for all. In addition to these, special emphasis is being given to public welfare. For example, the dream of having a home of one's own is being realised, thanks to the Rs. 70,000 crore credit-linked subsidy scheme. The series of agricultural marketing reforms will empower our Annadatta farmers and help them get better price for their produce. These are some of the measures the government has taken to unleash the potential of every Indian. Dear fellow citizens, a new dawn is rising in Jammu and Kashmir. The government has initiated the process of consultation with all stakeholders who have faith in democracy and the rule of law. I urge the people, especially the youth of Jammu and Kashmir, to utilise this opportunity and work on realising their aspirations through democratic institutions. With all-round progress, India's stature is rising in the international arena as it was reflected in our participation in several key multilateral forums as well as in consolidating bilateral relationships with several countries. Dear fellow citizens, when India won independence 75 years ago, many sceptics thought democracy would not survive in India. Little did they know that roots of democracy were nurtured in this soil. In ancient times and even in modern times, India was ahead of many Western nations in offering franchises to all adults, regardless of any distinctions. The Founding Fathers had reposed their faith in the wisdom of the people. And we, the people of India, have made India a strong democracy. We have adopted the system of parliamentary democracy. Therefore, our Parliament is the temple of our democracy, which provides us the highest forum, where we discuss, debate and decide issues for the well-being of our people. It is a matter of great pride for all Indians that our Parliament will soon be housed in a new building. It will be a fitting statement of our outlook. It will honour our legacy while also walking in step with the contemporary world. It is more than symbolic that the new building will be inaugurated in the year of the 75th anniversary of Independence. The Government has planned many initiatives to make this special year memorable. And the most exciting of them all may as well be the Gaganyan Mission. Pilots of the Indian Air Force have been receiving training abroad. When they fly off into space, India will become only the fourth nation on the planet to carry out a manned space mission. When it comes to the flights of our ambitions, we don't let any limitations define us. Yet, we keep our feet on the ground. We acknowledge that we still have a long way to go in realizing the dreams of those who won the freedom for us. Our Constitution neatly summarizes those dreams in four words. Justice, liberty, equality and fraternity. We must strive for more equality in an unequal world, more justice in unjust circumstances. Justice has come to encompass a large range of connotations, including economic and environmental justice. The road ahead is not easy. We will have to negotiate many twists and turns, but we have the benefit of incomparable guidance. It comes to us from diverse sources, from the venerable seers of millennia ago, down to the sages and leaders of more recent times. In the spirit of unity in diversity, we as a nation are following the right course. This vision, derived from the unique Indian heritage, is going to be helpful not only to us, but to the whole world in this century. Modern industrial civilization has posed serious challenges before humankind. Climate change has become a reality of life, with seas rising, glaciers melting and temperatures sowing. India is proud of not only adhering to the Paris Climate Agreement, but doing more than what the country has committed to protect the climate. However, the world desperately needs a course correction. This is why the world is increasingly turning to the wisdom of India. As created by the authors of the Vedas and Upanishads, as depicted in the Ramayana and Mahabharata, as taught by Lord Mahavira, Lord Buddha and Guru Nanak. And as reflected in the lives of the likes of Mahatma Gandhi. Learning the art of living in tune with nature requires effort, Gandhiji says. But once you establish a relationship with rivers and mountains, birds and animals, nature reveals its secrets to you. Let us resolve to listen to this message of Gandhiji and also to make sacrifices for the sake of the land we live in. The spirit of patriotism and sacrifice was paramount among our freedom fighters. They faced all kinds of challenges without caring for their own interests. I have seen that in the face of Corona crisis, lakhs of people have taken enormous risks to protect others with the spirit of selfless service for humanity. I convey my profound appreciation for all such COVID warriors. Many of them succumb to COVID-19. I pay homage to them. Recently, on the occasion of Kargil Vijay Divas, I wanted to visit the Kargil War Memorial Dras in Ladakh to pay homage to our brave soldiers. But due to bad weather, it was not possible for me to reach that monument. On that day, I paid homage to our brave soldiers at the Dagger War Memorial in Baramula. That memorial has been built in the memory of all the soldiers who have made the supreme sacrifice in their line of duty. While appreciating the valor and sacrifice of those brave warriors, I noticed that the War Memorial has a motto inscribed, Mera Har Kam Desh Ke Naam, which means, Each and every deed of mine is for the nation. All of us should imbibe this motto as a mantra and work with full devotion and dedication for the development of the nation. I would like that all of us come together to take India forward on the path of progress with the spirit of keeping the interest of the nation and society foremost. Dear fellow citizens, I extend my greetings especially to the members of the armed forces who have guarded our freedom valiantly and gladly making supreme sacrifice when necessary. I also extend my greetings to the members of the Indian diaspora who have represented the motherland well wherever they have made home. I once again congratulate all of you on the eve of India's 75th Independence Day. While celebrating this anniversary, I cannot stop my mind from imagining a powerful, prosperous and peaceful India of 2047 when we will celebrate 100 years of our independence. I wish that all our people come out of the difficulties caused by the COVID pandemic and move ahead on the path of happiness and prosperity. Once again, my best wishes to all of you. Thank you. Jai Hind! . . . . . . . . झाल